आ, पिछले साल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आ, जब हमने आप लोगों से बात की थी तो Shimla Police डिस्ट्रिक्ट का दो ऑब्जेक्टिव जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव हमारे हैं, एक तो ट्रैफिक कंजेशन को प्रॉपरली शिमला सिटी को जो है डीकंजेस्ट करने के लिए एफर्ट करना, और दूसरा था कि जो ड्रग अब्यूज़ है, ड्रग पैडलर्स के अगेंस्ट एक ज़ोरदार कार्रवाई करना और सुनिश्चित करवाना। आ, ये दो प्राइम ऑब्जेक्टिव थे। दोनों ही दिशाओं में हमने अच्छा काम किया है। ड्रग्स के अगेंस्ट हमारा ज़ोरदार इम्पैक्टफुल एक्शन जो हमने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में लिया, जिसमें करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो हमने फ्रीज़ करवाई। इसके अतिरिक्त जो नंबर ऑफ़ केसेस हमने डिटेक्ट किए वो लगभग फोर हंड्रेड ट्वेंटी फोर केसेस हमने डिटेक्ट किए और छः सौ छिहत्तर लोगों के खिलाफ कार्रवाई की। अगर हम इसका कंपैरेटिव एनालिसिस करें, पूरे स्टेट के साथ तुलना करें, तो थर्टी परसेंट के करीब एक्शन जो है अकेले शिमला डिस्ट्रिक्ट ने पूरी स्टेट में लिया है और इसका जो है ग्राउंड के ऊपर भी अब इम्पैक्ट दिखने लगा है। जिस प्रकार से एक जो स्थिति बनी हुई थी नशे का, जिस प्रकार से प्रचार प्रसार हो रहा था और लोग अपनी प्रॉस्पेरिटी ड्रग पैडलिंग एक्टिविटीज़ में बहुत सारे लोग इंटर स्टेट सप्लाईज ढूंढ रहे थे, Shimla Police जो है आई कैन क्लेम दिस कि काफ़ी हद तक लार्जर एक्सटेंट तक हम इसमें इसको कंटेन करने में कामयाब हुए हैं और इसका फीडबैक अब हमें डिस्टेंट विलेजेस से भी मिल रहा है, अपनी सिटी से भी मिल रहा है और लोगों से भी मिल रहा है कि अभी नशे की जो चुनौती थी उसमें लगातार गिरावट जो है वो कैपिटल में भी आ रही है और पूरे शिमला डिस्ट्रिक्ट। विंटर सीज़न में भी देखें, अभी अभी जो है हमने जो विंटर सीज़न में जो अरेंजमेंट्स किए उसमें सीसीटीवी कैमरास का, ड्रोन्स का काफ़ी इफ़ेक्टिव यूज़ रहा। आपने कहीं भी देखा नहीं होगा कि हमारे कैपिटल में कहीं लॉलेसनेस हुई होगी। This all happened because of the use of the CCTV cameras. fifteen percent road accident Shimla capital में कम हुए, डिस्ट्रिक्ट में कम हुए, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है डेथ्स में जो है वो गिरावट आई और थर्टी परसेंट जो है वो इंजरीज़ में जो संख्या थी पिछले सालों की तुलना में उसमें कमी आई है। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि रोड सेफ्टी को लेकर के जो हमारी प्लानिंग थी वो यूज़फुल साबित हुई है, इफ़ेक्टिव साबित हुई है और इस वर्ष में भी हम इसी प्रकार के अपने एफर्ट जो हैं वो जारी रखेंगे।